Hello friends, welcome back to Smita food and fashion. आज यहाँ पर मैंने बहुत ही इजी तरीके से एक ही पॉट में न्यूट्रेला राइस बनाया है, या फिर आप इसको न्यूट्रेला पुलाव बोल दें तो ये काफ़ी हेल्दी होता है। और इसमें मैंने बहुत न्यूट्रेला का यूज़ किया है, जो कि और कम चावल का यूज़ किया है। तो अगर आप वेट लॉस के लिए यूज़ कर रहे हैं और आपको चावल बहुत पसंद है तो आप ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई करें। अब आइए इसकी रेसिपी देखते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे न्यूट्रेला लिया है, तो ये मैंने छोटा वाला जो होता है सोयाबीन वो वाला लिया है। तो इसको थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको बॉईल कर लेंगे अच्छे से। तो इसमें जब एक बॉयल आ जाएगा तो फिर हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। ये देखिए, तो ये इस तरीके से ऊपर से झाग जैसा आ जाता है, तो फिर हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। उसके बाद इन सारे प्रोसेस को करने से पहले जो भी चावल आप यूज़ करते हैं उसमें थोड़ा सा पानी डालें, उसको धो के रख दें। अब एक पॉट लेंगे, तो मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है और इसी पैन में मैं ये न्यूट्रेला राइस जो है ये बना के तैयार कर लूँगी। तो इसमें सारे न्यूट्रेला का जो पानी है वो निकाल के रख दिया है। मैंने दो अनियन यहाँ पे बारीक चॉप करके रख लिया है, एक टमाटो लिया है। इन सबको एक पॉट में मिला देंगे। और मैंने यहाँ पे दो पोटैटो लिया है, उसको भी इस तरीके से चॉप करके इसमें मिला देंगे। उसके बाद आती है कुछ मसालों की बारी। तो आप मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे ले सकते हैं। मैंने एक टेबल स्पून भर के यहाँ पर गार्लिक लिया है और एक चम्मच मैंने यहाँ गरम मसाला लिया है, जीरा पाउडर लिया है। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट करें, नमक भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें। और इन सबको थोड़ा सा मिलाने के लिए मैंने यहाँ पे बटर लिया है। आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते हैं, मगर बटर से इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अगर आप वेट लॉस के लिए यूज़ कर रहे हैं तो बटर बटर को आप स्किप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने टमाटो सॉस लिया है, तो इसको भी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिर ग्रीन सॉस लिया है। इन सबको हम अच्छे से मिला देंगे इस तरीके से, अच्छे से मिला लें इसको। और आप इसमें मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी एडजस्ट कर सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं जो भी आप खाते हैं। और सॉस भी आप इसको स्किप कर सकते हैं, पर मैं कहूँगी कि थोड़ा सा सॉस खाने से ज़्यादा वेट नहीं बढ़ेगा। तो आप यहाँ पे सॉस का यूज़ ज़रूर करें, क्योंकि सॉस में जब हम इन सबको मिक्स करके थोड़ी देर के लिए रख देंगे तो ये काफ़ी अच्छा से मिल जाता है और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। और थोड़ी देर तक इसको इस तरीके से ढक के रख देंगे, जब क्योंकि इसमें मसाले पूरे अच्छे से मिल जाते हैं। आप चाहे तो यहाँ पे दही को भी मिक्स करके रख सकते हैं, दही से भी इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। अब थोड़ी देर तक इसको हम ढक कर पका लेंगे, गैस के फ्लेम को ऑन कर देंगे और इसको इस तरीके से बिल्कुल बिना ऑयल डाले इसको इस तरीके से ढक के पका लेंगे। तो ये जो रेसिपी है बिना ऑयल के है और काफ़ी अच्छा है और हेल्दी है। और देखिए उसके बाद ये जब मसाले इस तरीके से भुन जाएंगे तो हम इसमें हमने जो चावल सोक करके रखा था, वो चावल इसमें मिला देंगे इस तरीके से। और चावल को भी थोड़ी देर तक इसको फ्राई करेंगे। और आप चाहे तो यहाँ पर थोड़ा सा घी, बटर या तेल कुछ भी डाल सकते हैं, अगर आप बिना ऑयल के मिलाना चाहते हैं तो। तो अच्छा बनता है इससे। और इन सबको बहुत अच्छे से मिला के थोड़ी देर तक हम इसको फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, तो मुझे जब भी खाना बनाने का मन नहीं करता है और कुछ टेस्टी सा खाने का मन करता है तो इसको एक बार मैं ज़रूर बना लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा घी मिला दिया है। अब इसमें पानी की रेशियो क्या रखनी है, तो जैसे अगर मैंने यहाँ पर वन एंड हाफ ग्लास यहाँ पर मैंने चावल लिया था तो यहाँ पर तीन ग्लास मैं पानी ले रही हूँ। तो जस्ट डबल रेशियो रखना है। आप जितना भी चावल लेते हैं उसका जस्ट डबल रेशियो यहाँ पर पानी का यहाँ पे लेना है। और इस तरीके से इसको मिला दें। और ये जो है जब इसमें एक बॉयल आने लग जाए इस तरीके से, देखिए इसको बिल्कुल भी ढक के नहीं पकाना है और आप इसको खुला ही पकाएं। और ये जब इसमें पूरा बबल्स आ रहा है उसके बाद जब ये पूरा पानी सूख जाए और गैस के फ्लेम को बिल्कुल तेज़ रखना है। देखिए ये इस तरीके से पानी बिल्कुल पूरा सूख गया है और इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं बचा है। ये देखिए, उसके बाद आप गैस के फ्लेम को बंद कर दें और फिर इसको पाँच से दस मिनट के लिए इसको इस तरीके से ढक दें और उसके बाद इसको खोलें। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा सा बन के तैयार हुआ है। आप इसके ऊपर चाहे तो ऊपर से इसमें थोड़ा सा आप घी भी डाल सकते हैं, तो इससे काफ़ी अच्छा खुशबू भी आता है। ये देखिए कितना बिल्कुल अलग-अलग बन के तैयार हुआ है। तो खाने में बहुत ही हेल्दी है और टेस्टी भी है। तो लास्ट तक मेरे वीडियो पे बने रहने के लिए thanks. और इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रखें। और अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी रेसिपी पे कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप चैनल पर नए हैं। और तब तक के लिए अपना बहुत ही ख्याल रखिए। तब तक के लिए bye bye and take care. मिलते हैं अपने न्यू रेसिपी के साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में।